नमस्कार friends, SKK Earth YouTube channel में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आप सबके लिए लेके आए हैं मांडा किले की एक बहुत ही रोचक, रहस्यमयी एवं ऐतिहासिक जानकारी से भरपूर वीडियो। तो चलिए आइए आपको इस किले में घुमाते हैं, साथ ही इस किले के इतिहास के बारे में भी बताते हैं। प्रयागराज स्टेशन से लगभग 55 किलोमीटर दूर दक्षिण पूर्व दिशा में खूबसूरत वादियों में मौजूद है यह किला। कभी देश की सियासी गतिविधियों का केंद्र रहा यह किला लगभग 300 वर्ष पुराना है। इस किले की स्थापत्य कला देखते ही बनती है। लगभग 15-16 बीघे में तीन मंजिले बने इस किले या कोठी में सात आंगन एवं सात कुएं मौजूद हैं, जिनके कण कण में कई रहस्य व रोमांच छिपे हुए हैं। यही कारण है कि लोग इससे आकर्षित होकर इसे देखने के लिए बरबस ही खींचे चले आते हैं। किले का संबंध देश के सातवें प्रधानमंत्री श्री विश्वनाथ प्रताप सिंह से भी था, जिसे लोग राजा मांडा के नाम से पुकारा करते थे। श्री विश्वनाथ प्रताप सिंह इस कोठी के अंतिम राजा थे। दोस्तों, जानकारी के लिए बता दें कि मांडा राज्य के अड़तीसवें राजा राम प्रताप जी के निधन के बाद उनके पुत्र राम गोपाल जी यहाँ की राजगद्दी पर बैठे, पर वह निःसंतान थे। अतः अपनी वंश परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने डैया नरेश राजा भगवती प्रसाद सिंह से उनके छह वर्षीय पुत्र विश्वनाथ प्रताप जी को गोद लिया था। यानी राजा विश्वनाथ प्रताप सिंह राजा राम गोपाल के वास्तविक पुत्र न होकर गोद लिए हुए पुत्र थे। लेकिन आपने अपनी कार्यकुशलता से राजघराने की वंश परंपरा को बखूबी नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। वह एक कुशल शिक्षक, कुशल राजा, एक कुशल राजनीतिज्ञ थे। यही कारण है कि वह न सिर्फ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, बल्कि भारत के वाणिज्य मंत्री, वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री एवं भारत के सातवें प्रधानमंत्री पद को भी सुशोभित किया।
कोठी के अंदर कई भवन एवं कमरे बने हुए हैं। किले के अंदर प्रवेश करते ही पहले आंगन के पूर्वी दिशा में एक विशाल भवन है, जिसका उपयोग दरबार के रूप में किया जाता था। यहाँ पर अक्सर जनता दरबार लगता था। इस जनता दरबार के बगल में नीचे की तरफ एक बावली बनी हुई है, जिसमें एक मगरमच्छ पाला जाता था। लोग बताते हैं कि राजा जब किसी को मृत्युदंड दिया करते थे तो उसी बावली में उसे डलवा देते थे, जिसे मगरमच्छ मारकर खा जाता था। कोठी के पहले आंगन से पश्चिम की ओर जाने पर दूसरा आंगन पड़ता है। उस आंगन के मध्य में एक पीले रंग से पुते हुए बहुत ही खूबसूरत रंग का राम जानकी मंदिर बना हुआ है, जिसके गुंबद में सवा मन यानी पचास किलोग्राम का सोने का कलश रखा गया है, जो यहाँ की समृद्धि व भव्यता को आज भी प्रदर्शित करता है। स्थानीय लोग बताते हैं कि इस सोने के कलश को कई बार चोरों ने निकालने की कोशिश की, पर वो अंधे होकर गिर जाते थे। यही कारण है कि इस कलश को छूने की आज किसी में हिम्मत नहीं होती। इस कोठी के अंदर मौजूद बहुत कमरे आज भी बंद पड़े हैं, वहाँ कोई नहीं जाता। लोग बताते हैं कि इन बंद कमरों में कुछ लोगों को जिंदा चुनवा दिया गया था। उनकी आत्माएं आज भी इधर-उधर भटकती रहती हैं। कोठी के बाहर ही पूर्वी छोर पर किनारे कोठी से लगा हुआ एक भुलनी घर है, जिसकी छतों में बहुत सारे छोटे-छोटे छिद्र बने हुए हैं। लोग बताते हैं कि यह छिद्र छिद्र मुख्य रूप से गौरैयों के रहने के लिए बनाए गए थे, इसीलिए इस भवन को चिड़ियाघर भी कहा जाता है। इसी भुलनी घर में भुलनी घर का मुख्य द्वार यानी गुफा द्वार मौजूद है, जिससे होकर लोग अंदर प्रविष्ट करते हैं। पर लोग यह बताया करते हैं कि इस गुफा में जो भी अंदर गया वह कभी वापस नहीं आया। यही कारण है कि यह गुफा आज भी लोगों के लिए रहस्यमयी बनी हुई है। इस गुफा में कौन से लोग रहते थे, इसकी गहराई और लंबाई कितनी है, यह आज भी एक राज ही है।
पर कुछ स्थानीय लोगों का अनुमान है कि इस गुफा में गुप्त सैनिक व गुप्त खजाना रखा जाता था। कुछ लोग तो आज भी इसके अंदर गुप्त खजाना छिपे होने की बात करते हैं। फ्रेंड्स, manda ki kothi ke bare me और गहराई से जाने तो इतिहासकार बताते हैं कि manda ki kothi के आसपास पहले भर रहा करते थे, जिसका प्रमाण आज भी यहाँ मौजूद है। कालांतर में गढ़वाल वंशीय राज्य कन्नौज जब मुस्लिम आक्रमणकारियों के कब्जे में आया, तब राजा जयचंद के कुछ सरदार भागकर यहाँ आ गए और भरों के राज्य पर कब्जा कर यहीं अस्थायी रूप से रहने लगे और मांडा राज्य की सीमाओं को काफ़ी विस्तारित किया। फ्रेंड्स, मैं अपने यूट्यूब चैनल पर इस तरह के रहस्यमयी, रोचक व नॉलेजफुल वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर करें तथा यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको इस चैनल की हर अपडेट का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नमस्कार।